हेलो इंवेस्टर वेलकम बाक टू माय यूटीव चैनल डिजिटल सर्विस दोस्तों आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिम्मत सिंग सीड लिम्टेट के सेर्स के बारे में जिसमें हम कंपनी के fundamental analysis, कंपनी के technical analysis and कंपनी के business model पर चर्चा करने वाले हैं गसे दिए तो को भी वी वीडियों को आप फिचर में मिस्डा करें तो चलिए बीन न समका भर वीडियो को बीजिय पर करें अगर कंपनी की बात करें तो हिम्मध शीजड साइज लेंटेट इज ट्यूबर्जयों के सेसे इलेट यानि कि हिम्मत सिंग सीड लिम्टेड एक वर्टिकल इंटिगरेटेट कंपनी है जो होम टेक्स्टाइल प्रोड़क्ट को मैनुफेक्चरर एंड डिस्टिबूट्स का काम करती है जिसकी इंस्टॉल्ड कैपसिटी, बैडिंग ट्रोड़क्स, बाथ प्रोड़क्स, ड्रैप कंपनी की पास इसका लाइसेंस भी है जिसमें Calvin Klein, Tommy Hilfiger, Cat's Pat, Royal Velvet, Barbara Berry and Waverly जैसे ब्राइंड के लिए कंपनी प्रोड्यूस भी करती है इत्स़ाइग प्रोडारि एक निस्टिबूट लेंड थॉपर्ड टोड़च्हित प्रोड़च्षी सलीके प्रोड राइसे हेदी ब्रेयंड डिस्मों मेश्टिबूट वीन प्रोड्य ओंटा में स्पोस्कोंड लेड वनकर लैसे नौर्वर्ड को पीं tenga किंश्टिड 2.5 इन्होंने वर्ल्ड डिजनी कंपनी के साथ एक लाइसेंसिंग समझोता भी किया है जिसमें डिजनी मार्बल, पिक्सर और लुकास सहीद अपने सभी फ्रेंचाइजिस के आर्चिव्स और करेक्टर से इंस्पार्ड होकर होन, टेक्स्टाइल, उत्पादो की एक रेंज बनाई है ताकि वो अपनी प्रेजन्स को यूरोपियन कंट्री में भी बढ़ा सकें कंपनी की की पॉइंट्स अगर देखें कुछ मेजर इन्होंने कैपक्स का एक वो किया है तो कंपनी ने करीब एक कैप्टल एक्सपेंडिचर प्रोग्राम के तहत तीन से चार सालों में 2500 क्रोन यानि 2500 क्रोन रुपेज का निवेज भी करेगी चिन भाई की तोड़ी हिंदी वीख है आप यहाँ पर सकते हैं स्क्रिंशॉट लेके अराम से इसको चीज़े देख भी सकते हैं अब उसके बाद होगा क्या आफ्टर दा रीसेंट कैपेक्स प्रोग्राम जब कंपनी इस सारा प्रोग्राम कर लेगी तो इसकी जो मैनुफेक्ट्रिंग फैसलेटीज है पूरे वर्ल्ड के अंतर वो सबसे बड़ी हो जाएगी यान एंड फाइबर डिवीजन जो इनका र बाद होगा के रिटावेल डिविजन में 25,000 टीप अनी तफ्र एननं ट्रैपरिमे मिलियन मीक्पक्र एननme 2 मिलियन मीक्प्र एनक प्र एनन्म एंड बेडिंग डिविजन में 61 मिलियन meter per annum को ये manufacture कर पाएंगे जो कि एक बहुत ही ज़्यादा big positive point रहने वाला है आने वाले coming years में capacities की बात करें तो after that ये तो just अभी बताए आपको strong presence in North America अब अगर company का हम देखे major revenue तो इनकी तो strong presence है वो North America के अंदर है इनका तो major revenue आता है वो North America से ही आता है जिसमें total अगर इसका हम calculate करें तो 92.5% का revenue सिर्फ ये वहीं से लेते हैं बाकी का तो rest है 7.5% वो सब मिले जोले देश से आते हैं इसके अंदर Europe, Middle East Africa और India जैसे देश आते हैं इसके लावा company के अगर आप market cap देखें तो 1150 की market cap है current price चल रहा है 117 रुपय का high है 312 रुपय का low है 90 रुपय का stock rate कर रहा है 8 रुपय के multiple paper book value है 149 की dividend yield 0.43 return on capital employed 9.43 return on equity 10.1 का है यानि decent है और 5 रुपय की face value वाला है stock है आप सभी के लिए एक बहुत ही बैदर offer है हमारे सभी आप सभी viewers के लिए अभी हाली में हमने paid service भी start करी है जो 7 days के लिए free of cost मिल रही है आप सभी viewers के लिए link description में दे रखा है जाकर join कर ले 7 days के लिए आप trading का आना ले सकते हैं जो भी हमारे paid member उठा रहे हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि हमने हिम्मत सिंग शीट की call दी थी 111 रूपीस की target था 120 SL 106 आज ही stock ने 121 का high भी लगतावा देखने को मिला है इसके लावा option में 16,200 की call दी थी Friday के trading session में 30-20 के उपर 62 राइस पर buy करने की recommendation थी target था 130 SL 30 का और आज अगर आप देखिए यहां पदेख सकते हैं 16,200 का ही यह option है 21 जुलाइ का और यहां पर आप stock में देखिए high 166 रूपीस का यानि कि इससे भी और भी कई सारी calls होती हैं लेकिन इससर्फ आप लोगों को inspired करने के लिए हमने screenshot के माध्यम से दिखाने की कोशिस करी है disclaimer देना चाहता हूँ saving register advisor नहीं हो तो अगर पर निवेज करने से पहले खुद की research एक बार जरूर कर ले जैसा कि मैंने बताया कि company अपने intrinsic value से काफी reasonably trade कर रही है तो अभी भी strong अपने book value से 0.78 टाइम से ही उपर है यानि कि आप चाहो तो current price पर buy कर कर चल सकते हो काफी बड़ी value buying हमें देखने को मिल सकती है आने वाले upcoming years में company expect कर रही है कि आने वाले quarter results अच्छे हों जो की हर एक company करती है अब इनका comparison करेगर हम इनके तो peers हैं Trident, Wellspun, Garavayor Tech, Raymond, GoFashion, Swan Energy and Jindal Worldwide जिसमें बाकियों से आप company करते हैं तो ये काफी reasonably P के ओपर trade कर रहा है जहां Trident का P है 23 का Wellspun का 12 का है Garavayor 40 का है, Raymond का 18 का है GoFashion बहुत ही high value पर trade कर रहा है वहीं पर हिम्मत सिंग शीठ कितना है मात्र 8. के आप्रोक्स आप देख सकते हैं मात्र 8.217 तो ये वह stock है जिसको आपको अपने वरडार पर रखना है और अपने वास list में जरूर add करना है मौका मिलने पर आपको इसमें जरूर buy करना है Sales देखें अगर मार्च 2020 में तो 2358 करोन की हुआ करती थी मार्च 21 में एक sale किरी थी बर्स 22 में 3184 करोन की sales हमें देखने को मिली है अब operating profit margin की क्या कहान ही है आप देख सकते हैं कि 17% का operating profit margin भी companies underrate कर बार रही है जहां पर आपने देखा होगा कि कई बड़ी बड़ी कंपनिया जो inflation का दौर चल रहा है अमेरिका ने 41 years के इतिहास को break किया है 40-41 years के इतिहास को break किया है अभी उसके बाजोद भी सित्रा पसंद का margin generate कर पा रही है कल आलोक इंडस्टी की results आये थे उनके profit में काफी गिरावट हमें देखने को मिली है हाला कि company ने profit तो किया ही नहीं लॉस था उनका और लॉस उनको और फिवल्दाव नजर आया है ने profit देखें तो 141 क्रॉन रुपिस का है एक positive point है earning per share 2021 माइनस का हुआ करता था जो कि बढ़कर 14.3% का हो चुका है 14.30 का हो चुका है माफी चाहता हूँ reserve अगर देखें तो 72 माफ करिएगा 21 में 1266 करॉं का था जो मार्स 2022 में 1420 करॉं का हो चुका है एक थोला consider वाला point है यहाँ पर जो आप लोगों को ध्यान देना चाहिए company के थोड़ी borrowing अपनी बहाई है 2922 करॉन की borrowing है जो कि एक बार आप ज़रूर focus में रखिएगा अब यहाँ पर अगर आप promoter की holding देखें तो 47.57% की holding है FIIs 3.15, DIIs 9.53 वहीं public के पास 39.75% की holding हमें देखने को मिल रही है अब सरकार जिस तरह से textile sector पर ध्यान दे रही है जिसके तहट देखिए उन्होंने भी कुछ समय पहले ही announcement किया था textile park को लेकर जिसमें आप देख सकते हैं कि उत्ता प्रदेश में 1000 एकर का land identified भी कर दिया गया है और आप इस चीज़ को देख सकते हैं आपर स्ट्रीन के उपर लिखा हुआ है दो अपरेल का article है यह जिसमें न्यूज आई थी और इसको published किया गया था तो एक रज़र हम दरह डाल लेते हैं कि कंपनी के technical charts पर क्या target आपको देख लिए को मिल सकते हैं आने वाले upcoming years and days में उस कंपनी के उपर आने के पहले हम एक बार रज़र डाल लेते हैं 5050 में क्या चल रहा है अगर 5050 में आप closing देखें कल की तो एक बहुत ज़ादा positive closing दी है 16,278 की label के ओपर अभी इसके लिए एक level open हो गया है 16,323 का ये एक resistance का काम यहाँ पर करने वाला है अगर इस label को ये break करता है तो जो target open होते हैं इसके लिए वो सीधा 16,450 से लेकर 16,528 के रहने वाले हैं तो आज के दिन आप लोग ज़रूर निफ्टी में अगर trade करते हैं तो इस label के ओपर खास focus करना है तो अगर company का current price हम देखें shares का तो हिमत सिंग सीट का current price चल रहा है 16,85 पैसे अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं yellow line और blue line तो ये 20 days exponential moving average है जो blue वाली है 50 days exponential moving average है one week frame पर candle charts पर हम देखना चार है कि target क्या देखने को मिल सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि stock ने भी हाली में एक breakout दिया है और वो जो level था यहाँ पर 109 रूपीज का था तो जो एक जवरदस्ट resistance के तोर पर काम था और एक support भी रहने वाला है अभी आने वाले कुछ दिनों में तो आप अगर सको current price buy करते हो तो आपको एक SL लेना है 105 से 103 रूपीज का SL थोड़ा deep इसले ले रहे हैं कई बार support के पास जब जाता है resistance के support के पास जाएगा तो SL होने की चांसर काफी बढ़ जाते हैं ऐसले SL थोड़ा deep लगाना है और जो target open है जो पहला है 20 days exponential moving average 135 इसको cross करते ही यह कोशिस करेगा कि यह अपने 50 days exponential moving average के आजपास trade करता दिखाई पड़े तो current price पर buy कर रहे हैं तो target यहाँ पर 138 से लेकर 165 रुपीज के रहने वाले हैं इस level को note कर लिजेगा काफी अच्छा stock मुझे नजर आ रहा है view long term का है तबी stock को buy करना है short term के लिए play कर रहे हैं तो definitely आप 102 रुपीज का SL लेकर 138 रुपीज के target के लिए stock में play कर सकते हैं आई होब कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया है अभी तक वीडियो को like नहीं किया है तो please लिए को like चरू करते हैं और हाँ हमारी पेट सरीशेस हैं जो टेमों को तोरो free of cost मिल नहीं है उसे join करना बिलकूल न भोलें Thank you for watching this video जै हिंद जै भारत